और आठ राज्यों की 58 सीटों पर वोटिंग लगातार जारी है तीन बजे तक की बात कर ली जाए 49.2 फीसद मतदान हुआ है बिहार में कि अगर बात कर ली जाए 45.2 एक परसेंट वोटिंग हर्याणा में 46.25 परसेंट जमू कश्मीर में 44.41 फीसद वोट अब तीन बजे तक 1.34 परसेंट ओडिशा में 48.44 परसेंट उत्तर प्रदेश में 43.9-5 फीसद वोटिंग हुई है जबके पाशिन मंगाल में 70 फीसद से बाट कर रहे हैं और क्या वोटिंग परसेंटेज है तीन बजे तक का वो हमने आपको बता दिया निरहुआ धर्मेंद्र यादाओं बड़े लड़ाई है एक तरफ वह आपको दिखा रहे हैं इस चरण में आठ राजियों के अठावन सीटे पर वोटिंग और दिखजों ने अपना वोट कास्ट भी किया है दिली के जो साथ सीटे हैं उनमें आज वोट कास्ट हो रहे हैं छठे चरण का यह चुनाओं पांच फेज में 439 सीटों पर मदान हो चुका है और एज जून को पाकरी 56 सीटों पर वोटिंग होनी है और जो हमारे से होगी है वो लगातार अपडेट के साथ आपको नजर आ रहे होंगे हमित कुमार हमारे साथ जुड़े हुए है शंकार आनन दिल्ली से आपको नजर आ रहे होंगे सरवेश दुबे प्रयाग राज के हाल हमें बताएंगे सबसे पहले शंकर आपके पास मैं आना चाहूंगा और अगर राजदिक पार की बात करें तो राजदिक पार भी काफी चड़ा हुआ है क्योंकि जिस तरह से बोटिंग प्रसेंटेज देखने को मिल रहा है और जिस तरह से बोटिंग हो रही है लोग तो निकल रहे हैं लेकिन यह 44 पर पर प्रसेंट बहुँ जादा नहीं मान सबसे बहुत करें कि यह सबसे बढ़ा एक लोगतंत्र पर्व लोग अपने घर से निकलेंगे और मतदान करेंगे तो निशन दौर पर आपको भी खुश ही होगी और इसी बात को लेकर अभी भी लोगों से अलगए बदान सभा में लोग बत्समाश है झाकर अपिल कर रहें सबसे हrialconomy 不錯 चुनाव के सबसे चनाओ कीरें इब मनोह स्वारी जो एक बहुत अभिनेथा हैं और दिल्ली के अध्यक्ष मेरा चुकी निए उनकी लड़ाई है चुनाओं में वह कनिया कुमार के साथ मेर्ब्स दोनों में अर सब्सक्राइब करें कि यहां पर पूर्भ सुस्मा स्वराज रही है सुस्मा सुराज नेता रही है उनकी बेटी इस वर चुनाव में खड़ी हुई है दिली में दोनों ही पारे चड़े हुए नजर आ रहे हैं वैसे पारे कम थे फिर अचानक से किसी को जमानत मिल गई अपर पहुंच गया अमित कुमार भी हम ऐसा जुड़े हुए हैं अमित क्या हाल सिवान से देखें बिल्गोल यहां पर अगर सिवान की बात करें तो सिवान में परचंड गर्मी है और सियासी तापान भी चरा हुआ है इस विट वोटर जो है वो भी पूरे मिजाज के साथ वोटकास्ट करने आए हैं हमारे साथ मौजूर है जिन वोटरों ने वोटकास्ट कर लिया है यह बताएगा कि आपने वोट दे लिया थोड़ा इंक डिखा दीजिए निली से आई जो लोक्तनत के सबसे खुस्तुरत से है आपकी ऊंग़ी पर लगी होगी है किन मुद्धों पर वोट करने आई है कि उतिकास नौकडि क्या चाहती इस तरह के बतलाव चाहती है या जो सरकार है बेतरन सरकार रहें तकास विकास आप बताए है आप अपने वोट देतिया है बड़िया सन्थ वे defa किन मुद्यों क और ब्यूदि कुछ करब दो आपरा सिलफि विल्टी ले रही ती आप बताइए कि मुद्ध पर वोट क्या में Mr. 1020 भी विकस ओ ओ रहे हुँ वह शीवान का भी illness में वह अ बेधर सरकाराय शाही है तर जो सकारल जो काम कर दूये वह हाँ अब ही रहा हां वही रहा है और दी वोटर है आप बताईए सर गर्मी ने परसान कर रहा लेकिन वोट का चुटत आपने दे दिया जरूर जरूर देना हमारा कर्म है हमारा धर्म है बोट हर इंसान को देना चाहिए लेकिन आपको नहीं लगता कि जितना बेहतर वेवस्टा यहां पर परसासन ने किया साम को भीड होगे चार बजे के बाद आज का दिन निकल जागा मैडम उसकुरा रही है थोड़ा आगया आज आज का दिन निकल जागा टाइम निकल जागा छे वजे के बाद चाह कि आप गर्मी ठंडा वर्साथ कुछ भी हो आप वोट तो नहीं कर पाएंगे लेखिया हमन युगदान कीजिए मदान कीजिए आप बता यह मैं आपने वोट कहीं वी किया है लोक्तंत को तो मजूद किया ना क्या चाहती है सरकार बहतर है बहतर सरकार बनी रहे देशने पुरा विकास तो सब लोग के लिए भी सरकार अच्छा करे महिलाएं जो हैं वो पुरी तोर से मोर्चा समाली हुई है और कहना है इन लोगों का कि वोट पर सिजब भले ही सिवान का भी थोड़ा कम है लेकिन जैसे थोड़ा समय ढलेगा गर्मी की मिजाज में थोड़ी नर्मी आईगी यहां पे वोटरों का खतार एक पास फिर से नजर आगा यह उमीद जता रही है दे आएंगे आएंगे आपके पास फिर से आएंगे सर्वेश भी हमाई साथ लगातार बने हुए हैं सर्वेश क्या कुछ अपडेट वोटिंग परसेंटेज का वोटर का EVM से संगम हो पा रहा है नहीं हो पा रहा है रफतार कैसी है मुद्दे कौन कौन से सर्वेश देखे मैं आपको बता दू कि संगम नगरी प्यागराज में जैसे आपने कहा कि बहुत जादा मदाताओं ने सुबह के टाइम उत्सा दिखाया था लेकिन लगातार गर्मी पड़ रही है टंप्रेचर करी 45 डिग्री है और इस वक्त मैं आपको दिखाऊं कि मैं फूल पू वोटर हैं वो यहां पर पहुंच रहे हैं लोग अपने मतादिकार का प्रियोक करें तीन बजे तक जो आधिकारी का आख्ड़े आए हैं दो लोग सभा सीटे प्रियागराज में हैं फूल पूर का जो आकड़ा है 49.46 फीजदी है और इलाहाबाद का जो है इलाहाबाद लिए इन से बात करते हैं ये बताइए कि आपने वोट डाल दिया काम से मध्डें थे जिन मध्दों को लेखर आप ने मौट किया है उसका कोई जबाब नहीं है आप बताए को से लोग देखे विकास तो पहले नंबर पर है बाकी युवाओं के लिए जो है रोजगार के आउसर खुले हैं सब चीजे इतना है इस मुद्दे को लेकर आपने वह डाल दिया दिखाइए से अपने अपने कहुं सा मुद्दा था किस मुद्दे वोट किया आपने मुद्दा नहीं मालूम वोट तो डाल दिया सरकार पढ़िया काम कर रहे हैं अब हमें जो सरकार पसंद आई इससे पहले जो है मैं नहीं जानता क्योंकि बहुत से सरकारी थी लेकिन अब भी मुझे जो सरकारी समय प्रेजेंट टाइम चल रहे हैं वह हमारे लिए मतलब विकास से देखा जाए हार एक चीज मतलब पहली बार उड़ दिया आपने हाँ यह पहली बार मैंने पहली बार अपने अधिकार मिला हुआ है मद्दान करने का इसको देने के बाद कैसा लग रहा है हमें तो बहुत अच्छा लग रहा है और ऐसे ही चलता भी रहेगा आगे तक तो निश्चित पर देखिए कि सभी मद्दाता जो है वह अपने मताधिकार का प्रियोग कर रहे हैं मद्दान की रफतार धीमी जरूर है लेकिन यह उमीद की जा चाहिए और अब शंकर के पास हम आपको लिए चलेंगे शंकर अब थोड़ा सा मामले को सियासी में चाहूंगा आप जबी समझा रहे थे सीटों के बारे में किन सीटों पर आपको ऐसा लगता है कि एकदम वाक ओवर जैसी इस्तिती नहीं है माइलेज देनी जैसी इस्तिती कुमारा करें तो मनुष्दिवारी सीट के काफी समर्थने रहें जिस तरह से राहूरा की बात के रहे राहूल गांधी के पार्टी के उमिद्वार कनहिया कुमार तो वो टक कर दे रहे हैं चलिए सबसे ज्यादा चर्चा का किंद्र में हैं दूसरे बात करें वक्त की थोड़ी कमी है बहुत-बहुत धन्यवाद आपका सर्वेश हमारे साथ बने रहा है सर्वेश क भी बहुत-बहुत शुक्रिया और अमिद कुमार सीवान से अपडेट दे रहे था उनका भी बहुत-बहुत धन्यवाद और यह जो तमाम अपडेट्स हैं वो हम अपने दर्शकों तक पहुंचाते रहेंगे और यहां पर रुकेंगे एक ब्रेक के लिए